आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। अब आप पुरानी GST रिटर्न FILE नहीं कर पाएंगे। सर आप ऐसा क्यों कह रहे हो? हाँ जी, जो GST काउंसिल की मीटिंग हुई थी उसमें प्रेस रिलीज में लिखा गया है कि भाई अब आप पुरानी रिटर्न FILE नहीं कर पाएंगे। अब आपका क्वेश्चन ये होगा, सर ये जो प्रेस रिलीज में लिखा हुआ है ये एप्लीकेबल कब से होगा, क्या ये अभी से एप्लीकेबल हो जाएगा? तो आंसर इज नो, क्योंकि यहाँ पर ये जो पॉइंट नंबर 16 है, मैं इसकी बात कर रहा हूँ प्रेस रिलीज की। ये प्रेस रिलीज आपके पास होगी, अगर आपके पास ये प्रेस रिलीज की कॉपी नहीं है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ले सकते हैं या आप हमें व्हाट्सअप करके ये प्रेस रिलीज ले सकते हैं। इस प्रेस रिलीज में क्या लिखा है इस बात को समझना। पॉइंट नंबर 16 में ये कहता है कि सेक्शन 37, सेक्शन 39, सेक्शन 44 एंड सेक्शन 52 को अमेंड करेंगे। टू बी अमेंडेड, ये अमेंड हुए नहीं है, इसे अमेंड किया जाएगा। तो सर क्या काउंसिल की मीटिंग अमेंड कर देगी? आंसर इज नो। जब हमारा बजट आएगा फरवरी में तब ये सेक्शन अमेंड होंगे। तो सर इन्होंने अभी से क्यों दे दिया? अभी से ये सारे यूजर्स को कहना चाह रहे हैं कि फरवरी के बाद अगर ये सेक्शन अमेंड हो गए तो आप फिर पुरानी रिटर्न FILE नहीं कर पाएंगे। तो अगर किसी व्यक्ति की कोई पुरानी रिटर्न्स बची हुई है तो आप उन्हें अभी FILE कर लो, क्योंकि अगर एक बार ये सेक्शन अमेंड हो गए तो उसके बाद आप पुरानी रिटर्न्स FILE नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए ये इन्होंने मौका दिया है आपको 2-3-4 महीने का कि अगर आपका कोई क्लाइंट ऐसा है जो ये कहता है कि सर मेरी पुरानी रिटर्न्स है वो अभी तक पेंडिंग है, वो मैंने FILE नहीं करी है, तो आप उसे कह दो कि भाई ये रिटर्न्स FILE कर लो। अच्छा सर नहीं करते FILE तो फिर क्या होगा? क्योंकि ये 3 साल बाद आपको FILE नहीं करने देंगे, तो सर फिर क्या होगा? तो मेरा मानना ऐसा है कि भाई अगर इन्होंने आपको 3 साल बाद FILE करने नहीं दी, ठीक है ना, 3 साल का टाइम पीरियड निकल गया, तो उसके बाद आप माने जाओगे नॉन फाइलर ऑफ रिटर्न। और नॉन फाइलर ऑफ रिटर्न के केस में जो हमारा सेक्शन 62 वगैरह लगते हैं वहां पर आपकी असेसमेंट होगी। तो इसलिए अगर कोई व्यक्ति रिटर्न्स FILE नहीं कर रहा है, पेंडिंग रिटर्न्स है, वो FILE कर दे। तो इसकी लैंग्वेज क्या है, जरा लैंग्वेज को समझ लेते हैं, इसका एक बार एनालिसिस कर लेते हैं। ये कहता है सेक्शन 37, सेक्शन 37 होता है GSTR 1 का, ठीक है, या IFF का, ठीक है, सेक्शन 37 आपको पता है। सेक्शन 39 में कौन सी रिटर्न्स आती है? इसमें भैया 3B भी आती है, इसमें GSTR 4 भी आती है, ठीक है ना। इसके अंदर G S T R five भी आती है, इसके अंदर G S T R six भी आती है, इसके अंदर G S T R seven भी आती है। ये सारी रिटर्न इसी के अंदर आती है। सेक्शन 44 क्या होती है जी? एनुअल रिटर्न आती है। सेक्शन 52 कौन सा होता है जी? ई कॉमर्स वाले की रिटर्न, मतलब कि G S T R eight और अगर मैं बात करूं तो नाइन बी, इन सारी रिटर्न्स की बात कर रहा है। To be amended to restrict filing of return statement to a maximum period of three years. कितने टाइम के लिए कह रहे हैं कि तीन साल तक आप फाइल कर सकते हो from the due date, due date of filing of the relevant return statement. अब अगर हम इसे एनालिसिस करें तो हमारी जो जनवरी की मैगजीन आ रही है, अगर आप देखोगे जनवरी तेईस की मैगजीन बनकर तैयार है, तो सर अभी भेज दो ना। नहीं भाई अभी नहीं भेजेंगे, ठीक है ना। अभी इकतीस दिसंबर तक हम वेट करेंगे कि भाई इसमें कुछ अमेंडमेंट तो नहीं है, कुछ अपडेट्स तो नहीं है, कोई और सर्कुलर तो नहीं आ गया, उसके बाद इसे भेजेंगे। तो हमने अपनी मैगजीन में ये चीज़ एक एग्जाम्पल के थ्रू बताई है कि मान लो एक रोहित है, उसने अपनी G S T R one file नहीं करी फरवरी 2020 की, ठीक है, यहाँ पर यह एग्जाम्पल ले लो फरवरी 2019, द ड्यू डेट उसकी क्या थी 11 मार्च 2020, he will not be allowed to file tenth March 2023। ये मतलब ये वाली रिटर्न 10 मार्च 2022 के बाद या 2023 के बाद, मतलब भी जो भी उस रिटर्न्स की ड्यू डेट होगी उसके तीन साल के बाद फाइल नहीं करने दी जाएगी। फिर क्या होगा, फिर नॉन फाइल ऑफ, ऑफ रिटर्न में उसका असेसमेंट होगा और हो सकता है वहां पर असेसिंग ऑफिसर अपनी इच्छा से कुछ भी आप पर टैक्स बना दे। After that he can not file G S T R one for this period. तो हमारी एडवाइस क्या है कि आप अपनी सारी पेंडिंग रिटर्न्स को चेक कर लो जो अभी तक फाइल नहीं हुई है, और अगर ठीक है वो फाइल नहीं है तो अभी से ही इसे फाइल कर दो, क्योंकि बजट में अगर इस सेक्शन के अंदर अमेंड कर दिया गया तो उसके बाद आप ऐसा नहीं कर पाएंगे। और आप ये कहते हो सर ये मैगजीन में क्या क्या आएगा, पूरी प्रेस रिलीज को हम आपको डिटेल्स में देंगे, जो भी अमेंडमेंट्स है ड्यू डेट से सारी देंगे। आप बार बार कहते थे कि मैगजीन पर डिस्काउंट दो डिस्काउंट दो, तो ये डिस्काउंट शुरू हो गया है। कब से डिस्काउंट है? चौबीस दिसंबर से लेकर दो जनवरी तक डिस्काउंट है। तो सर बहुत दिन है, ले लेंगे बाद में। अरे नहीं भैया, साथ में ये भी लिखा हुआ है कि शुरू के सौ लोगों के लिए डिस्काउंट है। तो आप भी अगर उन सौ में से बनना चाहते हैं, डिस्काउंट लेना चाहते हैं, तो इस नंबर पर व्हाट्सअप करके आप मैगज़ीन की पेमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको मैगज़ीन की सैंपल कॉपी चाहिए तो आप इस नंबर पे व्हाट्सअप करके मैगज़ीन की सैंपल कॉपी ले सकते हैं। तो जैसे कि हमने प्रेस रिलीज का ये वाला पॉइंट डिस्कस करा है, ऐसे ही हम बाकी पॉइंट्स भी डिफरेंट डिफरेंट वीडियोस में डिस्कस करते रहेंगे। आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दो कैसी आपको ये सीरीज़ लग रही है। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करो और कमेंट बॉक्स में अपना सजेशंस भी दो। और हमारे चैनल को इतना बड़ा बनाने के लिए, पौने दो लाख सब्सक्राइबर करने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.